जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा जो syllabus है ये हम Mathematics class 10 का syllabus डिस्कस कर रहे हैं, सेकंड टर्म के लिए कर रहे हैं, सेशन 2021-22। तो यहाँ पर इधर हमारा जो है यूनिट नेम है और इधर हमारे मार्क्स हैं। तो इसमें जो हमारा फर्स्ट यूनिट है वो है अलजेब्रा। तो स्टूडेंट अलजेब्रा में जो आपका चैप्टर नंबर 4 है और जो चैप्टर नंबर 5 है, चैप्टर नंबर 4 है क्वाड्रेटिक इक्वेशन और चैप्टर नंबर 5 है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो ये दोनों चैप्टर मिला करके आपका 10 मार्क्स का पेपर आएगा, मतलब आपको पूरे पेपर में 10 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जो ज्योमेट्री वाला यूनिट है इसमें जो चैप्टर नंबर होता है वो 10 होता है और चैप्टर नंबर 11 होता है। चैप्टर नंबर 10 है सर्किल, चैप्टर नंबर 11 है कंस्ट्रक्शन। तो ये दोनों को मिला के आपको 9 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो ट्रिग्नोमेट्री में केवल चैप्टर नंबर 9 आ रहा है, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। तो इससे जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो हमारे 7 मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे। मेंसुरेशन की बात करें तो मेंसुरेशन में हमारा चैप्टर नंबर 13 है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम्स। तो इसमें हमारे टोटल 6 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोस्तों हमारे लास्ट यूनिट स्टैटिस्टिक्स से चैप्टर नंबर 14 से 8 मार्क्स का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इस प्रकार से जो आपका बोर्ड एग्जाम के जो मार्क्स आएंगे, यानी कि जहां पर आपका सेंटर जाएगा वहां से टोटल आपको 40 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यानी आपका एक्सटर्नल पेपर 40 मार्क्स का होगा। 10 मार्क्स आपका इंटरनल असेसमेंट का होगा, मतलब ये 10 मार्क्स आपके स्कूल से कंडक्ट कराए जाएंगे। और टोटल जो हमारा सेकंड टर्म है ये 50 मार्क्स का क्वेश्चन होगा। कैसे? 40 मार्क्स एक्सटर्नल और 10 मार्क्स इंटरनल। इंटरनल मतलब स्कूल से जो आपका फाइल वगैरह बनेगा, जो आपका प्रैक्टिकल वगैरह होगा। तो ये तो हो गए हमारे सेकंड टर्म के मार्क्स। अब हम बात करेंगे चैप्टर्स की, कौन-कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं। तो टोटल जो चैप्टर्स आ रहे हैं वो 7 चैप्टर्स आ रहे हैं। चैप्टर्स है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो कि चैप्टर नंबर 4 है आपकी बुक में। फिर आ रहा है हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ये चैप्टर नंबर 5 है। सर्किल आ रहा है, ये चैप्टर नंबर 10 है। कंस्ट्रक्शन आ रहा है, ये चैप्टर नंबर 11 है। सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री आ रहा है, ये हमारा चैप्टर नंबर 9 है। सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स आ रहा है, ये हमारा चैप्टर नंबर 13 है। लास्ट में जो आ रहा है वो स्टैटिस्टिक्स आ रहा है जो कि हमारा चैप्टर नंबर 14 है। तो ये टोटल 7 चैप्टर्स आएंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि इन चैप्टर्स में से कौन-कौन से टॉपिक नहीं आएंगे। तो इन चैप्टर से जो टॉपिक नहीं आने वाले हैं उसमें जो हमारा पहला चैप्टर है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, इसमें जो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड है ये वाला टॉपिक नहीं आने वाला है। जितने भी क्वेश्चन है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से ये वाले नहीं आने वाले हैं। अब मैं आपको बुक की तरफ लेके चल के बताता हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक नहीं आएंगे। तो स्टूडेंट मैंने आपके सामने एनसीईआरटी की जो बुक है क्लास टेंथ की मैथ की वो ओपन कर रखी है। इसमें मैंने चैप्टर 4 क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को ओपन किया हुआ है। तो इसमें जब मैं देखो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आऊँगा तो यहाँ से हमें एक टॉपिक मिलेगा solutions of quadratic equation by completing square. तो ये वाला जो टॉपिक है ये पूरा नहीं आने वाला है, आपको जरा भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसमें मैं अगर थोड़ा और नीचे आऊँ तो एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको कि इसमें कौन सा फार्मूला लगता है, कैसे सॉल्यूशन होता है। ये देखो ये हमारा कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड है, यहाँ पर इस प्रकार का कुछ फार्मूला लगता है, तो ये पूरा नहीं आने वाला है। और दूसरा x raise to the power four, यानी कि x के घाते चार वाले जो क्वेश्चंस आएंगे वो डिलीट हो चुके हैं। जैसे कि मान लीजिए ये वाला टॉपिक आपको समझ में नहीं आया होगा, let us suppose x raise to the power four plus three x cube plus two x square plus four is equal to zero, यानी कि अगर आपको कहीं पर पावर फोर वाला क्वेश्चन देखने को मिलता है तो वो नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसमें कि एग्जांपल नंबर 16, अगर आप बुक में जाओगे पेज नंबर 111 में, अभी मैं करके दिखाता हूं आपको, तो आप देख सकते हैं मैंने बुक को ओपन कर लिया है। इसमें अगर आप पेज नंबर 111 को ओपन करेंगे अपनी बुक में तो यहाँ पर देखेंगे ये हमारा एग्जाम्पल नंबर 16, जिसमें लिखा है a manufacturer of TV sets produces 600 sets. तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये नहीं आने वाला है, ठीक है। फिर अगला टॉपिक है इसमें जो एक्सरसाइज 5.3 है, इसमें जो क्वेश्चन नंबर 15 है उसके बाद जितने भी क्वेश्चन है वो भी नहीं आने वाले हैं। ये देखो हमने एक्सरसाइज, अ, 5.3 ओपन कर लिया है, क्या चीज़, एक्सरसाइज 5.3 ओपन कर लिया है। तो इसमें थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो यहाँ पर ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है इससे ये पूरा इधर नीचे नहीं आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 15 से क्या है स्टूडेंट, आगे आने वाला नहीं है। ये देखिए क्वेश्चन, इस तरह के जो क्वेश्चन है हमारे, ये वाले जैसे क्वेश्चन नंबर 20 है, क्वेश्चन नंबर 19 है, ये लॉग वाला है, ये सब नहीं आने वाला है, ठीक है। ये सब हमारे सिलेबस से रिड्यूस हो चुका है इस बार का। और ऑप्शनल जो होता है ये पहले से भी नहीं आता है, ये सिर्फ आपको करना होता है, ये देखना होता है कि आपको कितना आता है, तो ऑप्शनल से क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि इस चैप्टर से आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। दोस्तों ये जो चैप्टर है ये सिर्फ एक ही कंसेप्ट पर बेस्ड है, इसलिए इसमें कोई भी रिडक्शन नहीं हुआ, तो ये पूरा आएगा। इसी प्रकार से सर्किल में से भी कोई भी रिडक्शन नहीं हुआ है, ये पूरा चैप्टर आएगा। अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शंस की, तो देखो जो कंस्ट्रक्शंस होता है उसमें बेसिकली लाइन सेगमेंट को डिवाइड करना होता है और फिर ट्रायंगल होता है और फिर हमारा जो होता है वो सर्किल में टेंजेंट बनाने का होता है। तो टेंजेंट वाला तो हमारा पूरा चैप्टर आ रहा है, ट्रायंगल वाला एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। लाइन में दो प्रकार का होता है, एक होता है इंटरनली और एक होता है एक्सटर्नली, यानी कि एक में लाइन को इंटरनली डिवाइड करते हैं, एक में लाइन को एक्सटर्नली डिवाइड करते हैं। तो ये एक्सटर्नली वाला जो टॉपिक है यह नहीं आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्सटर्नली वाला जो टॉपिक है, जो लाइन को बाहर से डिवाइड करना है, वो नहीं आएगा। फिर कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल का कोई भी टॉपिक आपको नहीं आएगा, आपके सिलेबस में नहीं है। तो स्टूडेंट अगर हम चैप्टर नंबर 11 कंस्ट्रक्शन वाले में देखें, देखिए ये जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कंस्ट्रक्ट अ ट्रायंगल, ठीक है, ये लिखा हुआ है कंस्ट्रक्ट अ ट्रायंगल। तो ट्रायंगल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो हमें नहीं करने हैं, मतलब इस तरह के क्वेश्चन आने वाले नहीं है। इसमें देखिए जैसे बहुत सारे क्वेश्चन से लिखा हुआ है construct a triangle, construct an isosceles triangle, तो ट्रायंगल से रिलेटेड जितना भी टॉपिक है वो आने वाला नहीं है। तो मतलब जहां भी आपको ट्रायंगल वाला क्वेश्चन देखने को मिले वो आप छोड़ सकते हैं। ये वाला टॉपिक आएगा जो लिखा हुआ है construction of tangent of a circle, तो इधर आगे वाले टॉपिक हमारे आएंगे, केवल ट्रायंगल वाला और एक्सटर्नली जो लाइन डिवाइड होता है वो नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं, अगर हम बात करें chapter thirteen surface areas and volume, तो यहाँ पर अगर हम बात करें सरफेस एरिया वॉल्यूम में तो फ्रस्टम से रिलेटेड जितना भी टॉपिक है वो पूरा ही नहीं आ रहा है। अगर आप अपने मैथ की बुक में एग्जाम्पल नंबर थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन देखोगे तो ये पूरा टॉपिक नहीं आ रहा है, एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर भी नहीं आ रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ये आपको पेज नंबर टू हंड्रेड फिफ्टी टू में मिल जाएगा। कितने पे? पेज नंबर टू हंड्रेड फिफ्टी टू पे मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुछ इस प्रकार का शेप होता है हमारा, एक ऐसा शेप होता है ये वाला टाइप, ठीक है, इसको बोलते हैं फ्रस्टम। ये जो हिस्सा बच गया है इसको क्या बोलते हैं? फ्रस्टम बोलते हैं। ये वाले टॉपिक नहीं आने वाले हैं, इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। जैसे मैंने आपको उसमें दिखाया था कि जो एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व है हमारा, तो ये है हमारा example number twelve, page number two hundred fifty three पर आप देख रहे हैं। तो इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन होगा, यानी कि ये फ्रस्टम से रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन होगा वो नहीं आएगा। तो एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व और इसी प्रकार से जो हमारा एग्जाम्पल नंबर थर्टीन है, ये वाला हमारा हमारा क्या है, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन है। तो यहाँ पर आप फिगर में देख पा रहे हो एक बड़ी सी कढ़ाई है, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन नहीं आएगा। अगर हम बात करें एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन, तो ये देख रहे हो आप बकेट टाइप का है, एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन है। तो ये वाला भी क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि ये फ्रस्टम का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए ये एक्सरसाइज कौन सा है, थर्टीन पॉइंट फोर है। ये पूरा जो एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर है ये फ्रस्टम पर बेस्ड है, तो ये पूरी एक्सरसाइज नहीं आएगी। क्या चीज़, थर्टीन पॉइंट फोर पूरी एक्सरसाइज नहीं आएगी। आप देख लो अपनी बुक में टिक लगा लो, ये पेज नंबर टू हंड्रेड फिफ्टी सेवन पर है एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर, ये पूरी नहीं आएगी, ठीक है। तो ये आपको कुछ फार्मूले दिखाई दे रहे हैं, frustum of a cone, surface area frustum, curved surface area, total surface area. ये जो पूरा टॉपिक है यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये फ्रस्टम से रिलेटेड सारे फार्मूले हैं, ये नहीं आ रहे हैं, ठीक है, पूरा फ्रस्टम ही नहीं आ रहा है। तो अब हम बात करें चैप्टर नंबर फोर्टीन स्टैटिक्स की, तो इसमें जो हमारा स्टेप डेविएशन मेथड है वो नहीं आ रहा है। अब स्टेप डेविएशन मेथड देखो, जो मीन होता है उसको कैलकुलेट करने का तीन तरीके आपके एनसीईआरटी में है। पहला मेथड है डायरेक्ट मेथड, कौन सा है? Direct method. दूसरा जो है वो आपका एज्यूम्ड मीन मेथड है, क्या है? Assumed mean method. लास्ट में जो है हमारा वो है स्टेप डेविएशन मेथड, क्या है? Step deviation method. तो स्टेप डेविएशन मेथड हमारा पूरा नहीं आ रहा है, केवल और केवल आपको डायरेक्ट मेथड और एज्यूम्ड मीन मेथड पढ़ना चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें एक्सरसाइज 14.4, जिसमें कि हमारा मोर देन टाइप और लेस देन टाइप ओजाइव बनाना होता है, वो ग्राफ वाला, वो नहीं आएगा, ये पूरा नहीं आएगा। तो फिर मैं अभी चलो आपको बुक की तरफ ले चल के करके बताता हूँ कि कौन कौन सा टॉपिक नहीं आएगा। तो स्टैटिक्स में आप देख सकते हो ये वाला जो हमारा पूरा फार्मूला है इस तरीके का, तो ये पूरा नहीं आने वाला है। मतलब कि देखो जैसे लिखा है X bar is equal to A plus H summation of F I into U I upon summation of F I. तो ये वाला जो पूरा फार्मूला है इसको बोलते हैं स्टेप डेविएशन मेथड। आप देख पा रहे हो बुक में आपके लिखा हुआ है स्टेप डेविएशन मेथड, ये पूरा नहीं आ रहा है। अगर हम बात करें कि कौन से पेज पर है तो आप देख सकते हैं पेज नंबर 266 पर मिल जाएगा आपको आपकी बुक में, आप इसे टिक कर लो। स्टेप डेविएशन मेथड यानी इस फार्मूले पर बेस्ड क्वेश्चन नहीं आएगा। दोस्तों अब अगर इसके बाद बात करें तो ये जो हमारा टॉपिक है आपकी बुक में 14.5 graphical representation of cumulative frequency distribution, ये जो टॉपिक हाईलाइटेड है ये नहीं आ रहा है पूरा, ठीक है। अगर आप पेज नंबर 290 पर देखें तो यहाँ पर देखो आपको लेस देन टाइप ओजाइव देखने को मिल रहा है, ठीक है। और थोड़ा नीचे जाके देखेंगे तो आपको मोर देन टाइप ओजाइव देखने को मिल रहा है। तो ये वाला टॉपिक नहीं आ रहा है, यानी कि जो ग्राफ वाला टॉपिक है less than type ogive more than type ogive ये नहीं आ रहा है। अगर मैं एक्सरसाइज पे चलूँ तो देखो जो हमारा एक्सरसाइज 14.4 है जिसमें लिखा हुआ है कि the following distribution give us daily income of 50 workers of a factory, और इसमें नीचे बोला है कि construct less than type cumulative frequency distribution. तो यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, यानी कि एक्सरसाइज 14.4 से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे वो नहीं आएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये आपका कितना हेल्पफुल होने वाला है, क्या वाकई में आप पहले से ये सारी चीज़ें जानते थे? अगर आप नहीं जानते थे तो कोई बात नहीं, आप यहाँ से नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो यहीं पर मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।